Hello friends, welcome to Info Trade YouTube channel. So guys, आज की इस वीडियो में आपको 50 क्वेश्चंस के करीब जो है बताने वाला हूं। आप जानते हैं कि हमने एक संडे में एग्जाम रखा था जिसका कि हमने रिजल्ट भी आउट किया था अपनी टेलीग्राम चैनल पर, फेसबुक पेज पर और इंस्टाग्राम पर, आपने देखा होगा। तो काफ़ी बच्चों के आ, मेरे पास कमेंट आए थे, मैसेज आ रहे थे कि सर वो संडे के आपने जो एग्जाम डाला था उसकी आंसर की भी लेकर आए, उसकी कुछ वीडियो बना दीजिए। तो गाइज मैं आपके लिए जो सारे क्वेश्चंस फिर से लेकर आया हूं जो कि आपने संडे में एग्जाम में दिए थे। संडे का एग्जाम कैसे ज्वाइन करना है, मैं आपको ऊपर आई बटन पे वीडियो का लिंक दे रहा हूं, वहां से आप उस वीडियो को वॉच करके जो है आप संडे एग्जाम को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ज्वाइन कर सकते हैं। सो गाइस ये सारे क्वेश्चंस थे जो कि हमने अपने टेस्ट में रखे थे। तो स्टेप बाय स्टेप हम सारे क्वेश्चंस के आंसर जो है देखते चलेंगे कि किसका आंसर क्या था। ठीक है गाइस, इससे पहले यदि दोस्तों आज हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करेंगे तो हमारी वीडियो का अपडेट आपको सबसे पहले मिलेगा। तो फर्स्ट क्वेश्चन गाइस देख सकते हैं आप यहाँ पे किस टाइप से क्वेश्चन था। तो यहाँ क्वेश्चन है कि स्पर गियर, देखिए यहाँ पे लिखा है कि स्पर गियर का दबाव कोण होता है। तो स्पर गियर का जो दबाव कोण होता है वो कितना होता है। तो गाइस इसका जो आपको आंसर चूज करना था वो करना था बी, 14.5 डिग्री का जो है उसका दबाव कोण होता है। तो मैं थोड़ा क्वेश्चन आपको आ, जल्दी स्पीड से बताऊंगा क्योंकि काफी सारे क्वेश्चंस है और वीडियो काफी लंबी होने वाली है। तो इसका बी आंसर था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन था कि यहाँ पे देखें बोर से लोकेशंस के लिए उपयोग होने वाला जिग होता है। तो यहाँ पे बोर से लोकेशंस लेने वाला जो जिग होता है वो पोस्ट जिग होता है। ये मैं आपको लाइव क्लासेस की जो वीडियो है उसमें भी आपको समझा चुका हूँ कि पोस्ट जिग कैसा होता है और इसका यूज हम क्यों करते हैं। ठीक है, आप उन वीडियो को वॉच करेंगे काफी क्वेश्चंस मिलेंगे। इसके बाद थर्ड क्वेश्चन था यहाँ पे देखें ड्रिफ्ट का प्रयोग निम्न निम्न के लिए किया जाता है। तो ड्रिफ्ट का जो हम यूज करते हैं वो किस लिए करते हैं। यहाँ पर डी ऑप्शन है कि मशीन स्पिंडल से बर्मा हटाने हाँ, हटाना, यानी कि रिमूव ऑफ जो हमारा यहाँ पे दोस्तों गेज आना चाहिए। तो यहाँ पे जो है रिमूव, देखिए यहाँ थोड़ा मिस, मिस्टेक है, आ, तो इसको आप यहाँ से पढ़े ड्रिल फ्रॉम मशीन स्पिंडल। तो रिमूव जो करता है ना वो वो हमारा जो मशीन से स्पिंडल को रिमूव करता है जो हमारा ड्रिफ्ट होता है। ठीक है, जब हम आ, मशीन में जो आ, हमारा जो स्पिंडल होता है उसमें से ड्रिल को निकालना होता है तो हम वहाँ पर ड्रिफ्ट का यूज करते हैं। आप सिंपली स्टेप से याद रखें। फोर्थ क्वेश्चन था यहाँ पर कि हाइड्रोलिक प्रेस को माना जाता है। हाइड्रोलिक प्रेस को कैसा माना जाता है? स्ट्रॉन्ग ले रखा है यहाँ पर ऑप्शंस में। यहाँ पर कड़ी लिकड़ी कड़ी आ, जो लचीली कड़ी दे रखा है, इसके बाद तरल कड़ी दे रखा है, इनमें से कोई नहीं। सो गाइज ये क्वेश्चंस काफी इंपॉर्टेंट है और काफी बच्चों को इसमें जो है कंफ्यूज होते हैं। तो इसका जो आंसर लगाना था आपको लिक्विड लिंक लगाना था। यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिक्विड जो है लिंक आपको चूज करना था। तो फोर्थ का आंसर आपने यदि सी लगाया था तो आपका राइट आंसर है। इसके बाद आप क्वेश्चंस को ध्यान से देखेंगे तो आपको काफी कुछ जो है समझ में आ जाएगा। इससे पहले दोस्तों मैं आपको जो है अपनी जो हमारी info Trade प्ले स्टोर पर हमारी info Trade की एंड्रॉयड एप्लीकेशंस आज आ गई है। यदि आपने अभी तक वो डाउनलोड नहीं किया तो लिंक ना आप नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जा रहा है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। वहां से आप देखिए हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट हमने कोर्स बनाए हैं, जैसे कि आपका ISRO है, यूपीआर मिलट, boring Technicians, या फिर आप वहां से जो है ऑनलाइन टेक्निकल क्लासेस भी ज्वाइन कर सकते हैं डेली बेसिस पर। या फिर आप आपको यदि आ, हमारी जो ITI Mechanical Trade book है उसको आप देखना चाहते हैं, उसको आप रीड करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं, तो वो भी हमारा जो देखिए यहाँ पे हमने फंक्शंस बहुत अच्छा लगाया है, जैसे कि आप सामने देख रहे हैं। ये फंक्शंस में ऐसा सिस्टम रखा है हमने कि आप अपनी बुक को जो है आसानी से पढ़ पाएंगे। तो यहाँ पे बुक में आप देखिए पेजेस भी आराम से जो है पलट सकते हैं, कोई भी पेज पे आप जा सकते हैं और इसको जूम करके देख सकते हैं। कोर्स की सारी डिटेल जो है इसमें दी गई है। बाकी आप मुझसे कहेंगे तो मैं आपके लिए इसकी जो है एक वीडियो सेपरेट बना दूंगा कि कैसे कैसे जो है कोर्स को ज्वाइन करना है। बाकी आप हमारे टेलीग्राम के साथ जुड़ेंगे तो उससे भी आपको काफ़ी कुछ जो है मिल जाएगा कि कैसे जो है हमें कोर्स में ज्वाइन करना है। ठीक है, तो फाइव क्वेश्चन चल रहा है यहाँ पर हमारा। फाइव क्वेश्चन था कि इंजीनियर बाग का आकार आ, जो है निम्नानुसार निर्दिष्ट किया जाता है। तो इंजीनियर वाइस जो होती है गाइस उसका यहाँ पर आकार पूछा गया है, तो बी आंसर आपको चूज करना था जबड़ों की चौड़ाई से। ठीक है, इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे कि ब्लैक स्मिथी में प्रयोग चीजल, जो ब्लैक स्मिथी में प्रयोग चीजल होता है वह हमारा कौन सा होता है, हॉट चीजल। बाकी आप ऑप्शंस को पढ़ सकते हैं। सिक्स के बाद सेवन क्वेश्चन है कि एनिमल जो एनामेल का क्या तात्पर्य है, तात्पर्य है। तो यहाँ पे हमारा जो इसका आंसर होगा गाइस होगा पेंटिंग। एनिमल से जो है पेंटिंग में यूज होता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्वेश्चंस है काफी इंपॉर्टेंट पेंटिंग से। इसके बाद है सेवन के बाद एट, किसी वाशर को निश्चित रूप से व्यक्त किया जाता है तो उसके जो मानक व्यास होता है स्टैंडर्ड डायमीटर से हम जो व्यक्त करते हैं, तो इसका आपको आंसर चूज करना था। ये देखिए मैं यहाँ पे जो भी आंसर है उसको ऐसे टिक कर रहा हूँ, तो आप इस आंसर को उतार सकते हैं अपनी नोटबुक में। किसी भी क्वेश्चन पे डाउट्स हैं तो आप मुझे वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। नाइन क्वेश्चन कह रहा है कि एम फाइव टैप द्वारा टैपिंग करने के लिए किस साइज का प्रयोग करेंगे। ठीक है, आ, तो यहाँ पे आपको साइज बताना है कि कौन सा साइज जो है यहाँ पे लगने वाला है। तो गाइज मैं आपको इसका आंसर बताऊंगा कि इसका आंसर है हमारा 4.0। तो यहाँ पे 0.8 से 5 में मल्टीप्लाई कर देंगे तो 4.0 आ जाता है। ये मैंने आपको टेबल साइज कैसे निकालते हैं उस वीडियो में बताया है। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। किसी कार्यखंड में M thirty into two millimetre internal thread काटने के लिए किस साइज के बोर किया जाएगा, यानी कि कितने साइज का ड्रिल उसमें लगने वाला है। तो यहाँ पे आपको इसका आंसर जो चूज करना होगा इस काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसका आंसर आएगा गाइस जब इसकी कैलकुलेशंस करेंगे T S minus two D से, तो आपका जो आंसर आएगा वो twenty seven point six millimetre आएगा। ठीक है, तो डी इसका आंसर हुआ। इसके बाद है कि वी ब्लॉक ए ग्रेड की लंबाई होती है, तो वी ब्लॉक ए ग्रेड की लंबाई हमारी हंड्रेड होती है, बी ग्रेड की हमारी जो है तीन सौ मिलीमीटर होती है। इसके बाद है ट्वेल्व क्वेश्चंस की भारी वी थ्रेड की डायमेंशन संबंधित परिशुद्धता को चेक करने के लिए प्रिसीजन इंस्ट्रूमेंट को प्रयोग में लाया जाता है, जो कि स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर है। स्क्रू थ्रेड माइक्रोमीटर द्वारा आ, किसी स्क्रू थ्रेड के निम्नलिखित में से कौन सा तत्व चेक किया जाता है। बहुत वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हजारों बार एग्जाम में आ जाता है क्वेश्चन, कई बार दोस्तों ये रिपीट किया गया क्वेश्चन एग्जाम में।
जो भी आपके टेक्निकल एग्जाम होते हैं। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे आपको इसका आंसर चूज करना होगा गाइस। बारहवें का हमारा आंसर जो होगा वो होगा पिच डायमीटर। पिच डायमीटर जो है जो है उससे चेक किया जाता है। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट देखते हैं ट्वेल्व थर्टीन क्वेश्चन कि यदि ड्रिल में क्लियरेंस एंगल बढ़ा दें तो क्या परिणाम होगा। ये क्वेश्चन मैंने आपको लाइव क्लासेस में दिया था कि थर्टीन का क्वेश्चन जो मैंने आपको दिया था वो लाइव क्लासेस में भी दिया था। तो देखिए यहाँ पे लिखा है कि कमजोर कटिंग एज और यहाँ पे होल की रफनेस और बड़ा हुआ पॉइंट और यहाँ पे खराब, तो यहाँ पे इसका आंसर लगाएंगे हम कमरोज कमजोर कटिंग एज, वीक जो है कटिंग एज। ठीक है, थर्टीन का बी हुआ। इसके बाद है फोर्टीन क्वेश्चन, स्पर्श के क्षेत्र के बीच पुलियों की बाहरी सरफेस को बेल्ट, बाहरी सरफेस पर बेल्ट की मूवमेंट को कहते हैं। तो यहाँ पे आपको आंसर जो चूज करना होगा इसका क्या करेंगे आंसर हम करेंगे क्रीपिंग। तो पुलियों की जो बाहरी बाहरी जो सरफेस होती है उस पर मूवमेंट जो होता है वो हमारा क्रीपिंग कहलाती है, जबकि स्लिपिंग होता है जब बेल्ट नीचे फिसल कर गिर जाती है। ड्रेसिंग उसको जो है साफ करना या उसके ऊपर कुछ लिक्विड लगा देना वो हमारा ड्रेसिंग में आता है। क्राउनिंग होती है कि स्लिपिंग और क्रीपिंग को रोकने के लिए क्राउनिंग की जाती है। तो इसका आंसर हमारा फिलहाल के लिए बी आंसर है। फोर्टीन के बाद चलेंगे फिफ्टीन क्वेश्चन में। शाफ्ट का वह भाग जो बेयरिंग में उठाया जाता है वह सामान्यतः कहलाता है। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये भी। इसका आंसर जो होगा गाइस वो जनरल क्वेश्चन, जनरल इसका आंसर होगा जनरल। ये बार बार क्वेश्चन एग्जाम में आता है। सिक्सटीन क्वेश्चन, लेथ बेड के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले सर्वोत्तम सामग्री कौन सी है? तो लेथ बेड की हमें बनाना हो तो कौन सा यूज करेंगे आप? मेटल। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए हो सकता है। तो इसका आंसर आपको लगाना है cast iron, high compressive strength इसके अंदर होती है। इसके बाद हम चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन सेवनटीन क्वेश्चन, नए ब्लेड को पुराने कट में प्रयोग नहीं करना चाहिए, तो क्या इसका कारण है, क्यों नहीं करना चाहिए, ये क्वेश्चन पूछना चाह रहा है। तो यहाँ पे हमारा थर्ड आंसर लगाएंगे कि पुराने कट को संबंध, देखिए यहाँ पे लिखा है पुराने कट के संबंध में नए ब्लेड के लिए उपयुक्त नहीं होता। मैं फिर से बता रहा हूँ, जहां पे मैं ऐसा क्लिक कर देता हूँ ऐसे, तो वो इसका आंसर आप समझे अगर आपको वीडियो में नहीं दिख रहा हो, ठीक है। बाकी वीडियो को पॉज करके भी आप दोबारा देख सकते हैं। Next question, cylindrical work shaft में कीवे को शेप करने के लिए निम्न में से कौन से वेल्ड वेल्डिंग डिवाइस को प्राथमिकता दी जानी चाहिए? तो यहाँ पे चार ऑप्शंस आपको गाइस दिए गए हैं, इनमें से एक सेलेक्ट करना है। तो हम करेंगे वी ब्लॉक। वी ब्लॉक का यूज हम सिलिंड्रिकल सरफेस पर किसी भी जो, जो हमें उसमें ड्रिल करना हो या कोई सरफेस बनानी हो तो हम वी ब्लॉक पर रख के करते हैं। मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। नाइनटीन क्वेश्चन, प्रोडक्ट की क्वालिटी उसके निम्न पर निर्भर करती है। प्रोडक्ट की जो क्वालिटी होती है उसके किस पर निर्भर करती है, तो यहाँ पर लगाएंगे हम उपयोगिता पर, ठीक है। इसके बाद चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पे कि स्टील रूल का अल्पमान होता है। Very important question, easy question है। तो यहाँ पे पॉइंट फाइव स्टील रूल का जो अल्पमान होता है, मतलब कि आधा मिलीमीटर तक उससे जो है सूक्ष्मता से मापा जा सकता है। स्टील रूल की बात कर रहे हैं जो आपने काफी बार जो है यूज किया होगा। अगला क्वेश्चन ट्वेंटी वन क्वेश्चन है कि लकड़ी से बने हैमर को कहते हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट और अच्छा क्वेश्चन है। तो यहाँ पे मैलेट हैमर बोला जाता है। देखिए लिखा है मैलेट हैमर। मैलेट हैमर लकड़ी से बने हैं, जो हमारा हैमर होता है उसको बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, टेलीस्कोपिक गेज की रेंज होती है। टेलीस्कोपिक गेज की रेंज आखिर होती क्या है, क्वेश्चन ये पूछना चाह रहा है। तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसकी जो रेंज है बी इसका आंसर है ट्वेल्व पॉइंट सेवन टू जो है वन 52.4 मिलीमीटर इसकी रेंज होती है और स्मॉल होल गेज की इससे कम होती है 12.7 से, ठीक है। मैं आपको कई बार बता चुका हूँ। इसके बाद पैटर्न बनाने के लिए किस स्क्रू, किस रूल का प्रयोग होता है, तो पैटर्न बनाने के लिए हमारा श्रिंक रूल का यूज करते हैं, ठीक है। ये आम जो इंचेस होते हैं उससे थोड़ा सा बड़ा रखा जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्न निखिल का गलनांक होता है। अब यहाँ पर निखिल का गलनांक इसमें पूछ लिया गया है, तो हमें इसका आंसर चूज करना था जो है हमारा चौदह सौ तिरपन डिग्री सेल्सियस, ठीक है। निखिल का गलनांक कितना होता है। तो इसके बाद हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है कि लैपिंग या होनिंग सरफेस का सी एल ए मान है। अब यहाँ पे देखिए क्वेश्चंस काफी अच्छा क्वेश्चन है कि लैपिंग का और होनिंग का सी एल ए मान कितना होता है। ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पर हम चल रहे हैं, तो इसका आंसर आपको चूज करना था एक से आठ, ठीक है। तो ये हमारा ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस भी कंप्लीट हुए। और आपने यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में वीडियो को जरूर शेयर करें। अगला क्वेश्चन, फाइल का साइज लिया जाता है। आप फाइल का साइज कैसे लेते हैं? अब यहाँ पे चार ऑप्शन है, चारों ऑप्शन में बच्चों को दो ऑप्शन में कंफ्यूजन हो सकता है। तो यहाँ पे हम 26 का जो मैं आपको आंसर बताऊंगा वह बताऊंगा पॉइंट टू हील, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे लिखा है पॉइंट टू टैंक नहीं, पॉइंट टू हील, ठीक है, फाइल टू लेंथ नहीं, फाइल टू कट, ये सब चीज अलग है। पॉइंट टू हील मैंने आपको एक वीडियो बनाई थी जिसमें कि आपको इसके पार्ट्स के बारे में, जो हमारा फाइल होती है उसके पार्ट्स के बारे में बताया था कैसे साइज लेते हैं। उस वीडियो को आप वॉच करेंगे तो आपको क्लियर हो जाएगा फाइल का जो टॉपिक है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रत्यक्ष मापी औजार है? जो हमारा एक प्रत्यक्ष मापी औजार है वह कौन सा है, ये क्वेश्चन पूछना चाह रहा है। तो हमारा है स्टील रूल। क्या है गाइस? स्टील रूल हमारा एक अप्रत्यक्ष जो है मापी औजार है। मतलब अप्रत्यक्ष मतलब जो हमारा डायरेक्ट, देखिए यहाँ पर लिखा है डायरेक्ट जो इंस्ट्रूमेंट होता है वह हमारा कौन सा होता है, स्टील रूल होता है। इन चारों ऑप्शन में ट्राई स्क्वायर नहीं होता, स्ट्रेट एज नहीं होता, रिंग एज नहीं होता। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो वाइस क्लैंपों का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पे वाइस क्लैंपों का हम प्रयोग क्यों करते हैं, ये क्वेश्चन पूछना चाह रहा है। ट्वेंटी एट, ट्वेंटी एट का जो आंसर होगा गाइस वह हमारा होगा ए, जॉब की फिनिशिंग की हुई सरफेस को बचाने के लिए वाइस क्लैंप का प्रयोग करते हैं। वाइस क्लैंप जो है अधिकतर सॉफ्ट मेटल का बनाया जाता है, जैसे कि एल्युमिनियम। तो आपने काफी बच्चों ने किया भी होगा, वैसे हम आ, कोई लकड़ी गत्ते का भी यूज कर सकते हैं वाइस क्लैंप के तौर पर। अगला क्वेश्चन कि गियर के दांते के उठाव वाले भाग को कहते हैं, गियर के दांते के उठा जो ऊपर वाला भाग होता है उसको क्या कहते हैं? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और काफी बच्चों ने इस क्वेश्चन को गलत कर दिया था। तो यहाँ पे फ्लैंक दिया गया, पिच दिया गया, लैंड दिया गया है और यहाँ पे नन ऑफ दिस दिया गया है। तो यहाँ पे तो गाइज इसका जो आंसर होगा वह लैंड होगा। देखिए कैसा होगा मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि गाइज आप देख रहे हैं, जैसे कि हमारा जो गियर होता है, मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे ड्रॉ करके देता हूँ। जैसे हमारा ये गियर होता है गाइज इस टाइप से, देखिए आप समझे थोड़ा सा। तो हमारा जो गियर होता है गाइज वो उसका जो ऊपर का भाग होता है ये वाला, यहाँ पर पोर्शन देखिए ये वाला, ठीक है। तो ये जो हमारा पोर्शन होता है इस टाइप से अगर हम बात करें, मैंने एक दांता बना दिया है ये, तो ये जो हमारा होता है गाइज ये हमारा लैंड होता है ऊपर का, ठीक है। तो बाकी हमारा इसमें जो है अडेंडम डिडेंडम होते हैं, पिच सर्किल होता है, है ना। अगर आपने पढ़ा हो, मैंने आपको एक गियर की जो है वीडियो बनाई थी, उसमें आपको मैंने काफी कुछ जो है गाइस समझाया था। तो उस चीज को आप देखेंगे तो ये आपको ऊपर का पोर्शन समझ में आ जाएगा, ये हमारा लैंड होता है, ठीक है। तो आशा करता हूँ गाइस आपको जो है समझ में आ गया होगा। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट जो है क्वेश्चन पे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, थर्टीन क्वेश्चन है। थर्टीन क्वेश्चन है कि लेथ मशीन पर ड्रिलिंग करते समय ड्रिल पकड़ा जाता है। तो लेथ मशीन पर यदि हमें ड्रिल करनी हो तो कहाँ पकड़ेंगे, ऑप्शंस में क्या क्या दिया गया है, चक दिया गया है, टेलीस्टॉक दिया गया, कंपाउंड रेस्ट और बेड में दिया गया है। तो अब हम इसका इसका जो आंसर लगाएंगे इस क्या लगाएंगे, तो काफी बच्चों ने ये भी क्वेश्चन जो है गलत कर दिया था। तो यहाँ पे हम इसका आंसर लगाएंगे टेलीस्टॉक। टेलीस्टॉक जो है हमारा राइट हैंड की तरफ जो होता है और लेफ्ट हैंड में हमारा हेड स्टॉक होता है। तो हम वहाँ पे टेलीस्टॉक में ड्रिल को पकड़ कर ड्रिल करते हैं किसी भी जॉब में। तो जॉब को कहाँ लगाएंगे, हम वहाँ पे हेड स्टॉक में लगाएंगे। चलिए next question thirty one question, gear के एक गियर के दांते, एक गियर के 36 और थ्री मिलीमीटर का उसका मॉड्यूल है, उसकी पिच व्यास कितना होगा। तो यहाँ पे जो चार ऑप्शंस दिए गए हैं थर्टी वन के, तो अब हम यहाँ पे इसका जो आंसर सेलेक्ट करेंगे तो इसका लगाएंगे 108। तो यहाँ पे मल्टीप्लाई कर देते हैं, इसका छोटा सा फॉर्मूला है, मैंने काफी बार आपको क्वेश्चंस बताया है। तो फिलहाल के लिए इसका आंसर होगा 108। अगला क्वेश्चन, तो यहाँ पे है कि एक संपूर्ण चक्कर में एक ड्रिल जॉब में जिस दूरी तक जाता है उस दूरी को कहते हैं। तो एक संपूर्ण चक्कर में ड्रिल यदि किसी दूरी को पकड़ रहा है तो वह क्या कहलाएगी। अब यहाँ पे हमें देखिए ध्यान से जो है आंसर इसका लगाना है और गलती कहीं भी नहीं करनी है। अगर आप गलती कर देते हैं तो आपके मार्क्स जो है कट जाते हैं जब आप एग्जाम देने जाते हैं। तो थर्टी टू का जो आंसर होगा गाइस वह हमारा क्या होगा, हम बिल्कुल ध्यान से जो है इस क्वेश्चन को देखेंगे। तो आपको जो गाइस थर्टी टू का आंसर लगाना है, देखिए यहाँ पे आरपीएम दिया गया, कटिंग स्पीड है, तो एक चक्कर में देखिए यहाँ पे लिखा ड्रिल ए ड्रिल जो है जॉब में जिस दूरी आ, फिर एक संपूर्ण चक्कर लगा रहा है तो वह हमारा क्या होगा गाइस, फीड होगा। ठीक है, थर्टी टू का हमारा क्या होगा, फीड होगा। अगर वो एक मिनट में कहता तो कटिंग स्पीड होता। अभी हमारा आंसर सी इसका आंसर है। इसके बाद है कि नॉन फेरस धातुओं की होनिंग के लिए निम्नलिखित में से कौन सा होता है, यानी कि किस मेटल, किस हम जो है एब्रेसिव का यूज करेंगे। तो थर्टी थ्री का जो आंसर होगा गाइस वह होगा सिलिकॉन कार्बाइड। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट थर्टी फोर, एक डायल परीक्षण सूचक यानी कि डायल टेस्ट इंडिकेटर के प्लंजन की रेखीय गति को पॉइंटर की पॉइंटर रोटरी गति में परिवर्तन करने के लिए निम्नलिखित तंत्र का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर थर्टी फोर का जो गाइस आंसर होगा वह हमारा रैक एंड पिनियन मैकेनिज्म का हम यूज करते हैं। मैं कई बार आपको एग्जाम में लाइव क्लासेस में क्वेश्चंस बता चुका हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस छड़ की लंबाई घटाकर अनुप्रस्थ काट में वृद्धि करने की क्रिया को कहते हैं। तो यहाँ पे थर्टी फाइव का जो आंसर होगा गाइस वह हमारा क्या होगा, वह होगा अपसेटिंग। ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है नेक्स्ट कि आरी के ब्लेड को विनिर्दिष्ट किया जाता है। आरी के जो ब्लेड होता है उसको कैसे निर्दिष्ट किया करते हैं, कैसे स्पेसिफाइड करते हैं। तो यहाँ पे हमारा दांतों की संख्या से जो है हम उसको स्पेसिफाइड करते हैं, जैसे प्रति इंच दांते होते हैं ना, कोर्स मीडियम फाइन, इस टाइप से। अगला क्वेश्चन है, कम दूरी के शक्ति संचालन के लिए निम्नलिखित में से किस माध्यम का प्रयोग किया जाता है। तो इंग्लिश में भी क्वेश्चंस पढ़ सकते हैं, दोनों लैंग्वेज में दिया गया है। तो कम दूरी के शक्ति संचालन के लिए हम किसका यूज करेंगे, चार ऑप्शंस यहाँ पे आपको दिए गए हैं। यहाँ पे गियर ड्राइव दिया गया है, चैन ड्राइव दिया गया है, फ्लैट जो है बेल्ट ड्राइव आएगा दोस्तों यहाँ पे, फ्लैट बेल्ट ड्राइव और बेल्ट लिखा नहीं तो वी बेल्ट ड्राइव। तो यहाँ पे हम गियर ड्राइव का यूज करते हैं कम दूरी संचालन में, यानी कि शक्ति संचालन करने में, क्योंकि गियर ज़्यादा दूरी को डिस्टेंस नहीं कर पाएंगे, छोटे छोटे थोड़ा गियर होते हैं। तो इसका ए आंसर लगाएंगे आप। तो थर्टी सेवन हमारा कंप्लीट हुआ। इसके बाद हम चलेंगे थर्टी एट पे। कोई ना आ, कोई छैनी पदार्थ में प्रवेश करेगी यदि, कोई छैनी मतलब कि चीजल, आप यहाँ देख सकते हैं चीजल है, छैनी जो हमारा चीजल है वो कब पदार्थ में प्रवेश प्रवेश करेगी। तो हमारे इसका इसका आंसर काफी इंपॉर्टेंट है और ये क्वेश्चन एग्जाम में आता है और ये शुद्ध हिंदी में क्वेश्चन है, तो इसका आंसर लगाएंगे हम सी, उसका झुकाव कोण जो है अधिक होगा। तो उसका झुकाव कोण अधिक है तो छैनी धातु में जो भी हम धातु में चीपिंग कर रहे हैं तो वह प्रवेश कर जाएगी, यानी उसके अंदर जो है चली जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पे हम नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे थर्टी नाइन क्वेश्चन पे। टीन व लेड की मिश्र धातु को कहते हैं। तो टीन व लेड होता है वो कौन सी धातु का मिश्रण है, ये क्वेश्चन पूछना चाह रहा है। तो हम यहाँ पे आपको ध्यान से आपको आंसर लगाना होगा सोल्डर। क्या लगाना होगा, सोल्डर है। टीन व लेड का मिश्र धातु होता है जिसका दो सौ पाँच से ढाई सौ डिग्री साढ़े चार सौ डिग्री तक सेल्सियस तक उसका टेम्परेचर होता है सोल्डर का। तो यहाँ पे हम नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे कि फेस प्लेट बांधी जाती है। अब यहाँ पे फेस प्लेट किस जगह बांधी जाती है, चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं लेथ मशीन्स के। तो यहाँ पे head stock spindle, tailstock, tool post और बेड्स दिया गया। तो यहाँ पे हम लगाएंगे इसका आंसर क्या लगाएंगे, इसका आंसर लगाएंगे हम कि head head on head on stock spindle, head stock spindle पर हम लगा देंगे। तो ए इसका आंसर हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कर्तन कोर पर हल्की उत्तलता दी जाती है ताकि, तो इसका जो आंसर होगा इस वह हमारा क्या होगा, यहाँ होगा सी, अंत छोर को काटने से बचाने के लिए जो कर्तन कोर होता है उत्तलता, कौन होता है कर्तन कोण किस पर होती है, चीजल पर। चीजल पर जो आ, थोड़ी सी हमारी जो कन्वेक्सिटी दी जाती है वो क्यों जाती है, क्यों दी जाती है कि अंत छोर को काटने से बचाने के लिए। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टी टू है कि वन ब्लॉक स्प्लिट लेवल का प्रयोग करने के लिए खालिस्तान। तो ब्लॉक स्प्लिट लेवल का प्रयोग मैंने आपको अभी हाल ही फिलहाल में लाइव वीडियो में बताया था क्वेश्चंस। तो इसका आंसर देखिए हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल ए व बी यानी कि दोनों हैं। तो मोस्टली मैंने वो क्वेश्चंस आपको दिए थे जो कि मैं आपको लाइव क्लासेस में पढ़ाता रहता हूँ। फिर भी काफी बच्चे जो है अच्छे मार्क्स लाए थे, forty eight, forty seven, forty four, forty four. तो मैंने पूरी लिस्ट आपको दी थी, लगभग ट्वेंटी थ्री बच्चे स्टूडेंट थे, हमने अपने टेलीग्राम पे भी डाला था, देख सकते हैं आप ये इमेज, ये टेलीग्राम पे हमने सारा रिजल्ट डाला था। अगर आप अभी तक ज्वाइन नहीं कर पाए हैं तो मुझे आप जो है कमेंट सेक्शन में बताएं कैसे आप आ, मतलब आपको क्या प्रॉब्लम आई, आप ज्वाइन नहीं कर पाए। बाकी आप हमारी वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं info Trade डॉट इन, जहाँ की जहाँ से मैं अभी आपको क्वेश्चन ये पढ़ा रहा हूँ। आप हमारी एप्लीकेशन को भी डाउनलोड करें अगर आपने अभी तक नहीं डाउनलोड किए हैं। चलिए 42 के बाद हम चलेंगे नेक्स्ट जो है 43 क्वेश्चंस पे। एंगल प्लेट पर किस किस लिए स्लॉट बनाए जाते हैं। तो गाइज ये भी क्वेश्चन काफी अच्छा क्वेश्चन है। तो यहाँ पे इसका आंसर लगाएंगे हम कि बोल्ट को स्थान देने के लिए एंगल प्लेट पर स्लॉट बना दी जाती है। वेरी गुड क्वेश्चन है ये भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 44 क्वेश्चन है, खालिस्तान की उपस्थिति में वेल्ड में दरारों की संभावना बढ़ संभावना में बढ़ोतरी होती है। तो गाइस ये क्वेश्चन वेल्डर ट्रेड से हैं और बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। हम इसका आंसर लगाएंगे हाइड्रोजन। हाइड्रोजन की स्थिति से जो है यहाँ पर दरार की संभावना बढ़ जाती है हाइड्रोजन की जो है कमी से। यहाँ पे CO2 आएगा, इस थोड़ा इसका आंसर तो नहीं है, आंसर बी इसका आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि आर्गन की आपूर्ति खालिस्तान रंग के सिलेंडर सिलेंडरों में की जाती है। तो आर्गन की जो आपूर्ति होती है वो कौन से कलर के सिलेंडर होते हैं, ये क्वेश्चन में पूछना चाह रहा है। तो यहाँ पे हम लगाएंगे इसका आंसर ब्लू, ठीक है, याद रखें ब्लू। ब्लैक हमारा ऑक्सीजन का होता है, ब्राउन हमारा किसका होता है, एस्टिलीन का होता है, ये भी आप याद रखें। अगला क्वेश्चन है कि लेथ मशीन पर उच्च गति पर वर्कपीस को टर्निंग के लिए वर्कपीस को निम्न में से किस केंद्र द्वारा सेंटर से बीच पकड़ा जाता है, पकड़ा जाता है। तो यहाँ पे इसका ऑप्शन देखें, चार ऑप्शन यहाँ दिए, ball centre, half centre, pipe centre और यहाँ पर रिवॉल्विंग सेंटर, रिवॉल्विंग सेंटर दिया हुआ है। तो यहाँ पे 46 का इसका आंसर होगा। देखिए 46 का हमें एक आंसर सेलेक्ट करना होगा। 46 में चार ऑप्शन दिए गए हैं ना, ए बी सी डी। तो 46 में क्या है, यहाँ पे देखिए चौथा में जो इसका आंसर होगा वह हमारा रिवॉल्विंग सेंटर होगा। क्या होगा, डी, रिवॉल्विंग सेंटर। चार ऑप्शंस यहाँ पे दिए गए हैं। अगला क्वेश्चन चलेंगे हम 46 के बाद 47 क्वेश्चन से कि एल्यूमिनियम की वेल्डिंग, एल्यूमिनियम की गैस वेल्डिंग के लिए किस प्रकार की फ्लेम का उपयोग किया जाता है। तो एल्यूमिनियम की गैस वेल्डिंग के लिए हम जो यूज करेंगे वह हमारा न्यूट्रल फ्लेम का यूज करेंगे। अगला क्वेश्चन नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गैस वेल्डिंग टॉर्च को जलाने से पहले, ये पहले लिखा ना, पहले पढ़े इसको, खालिस्तान को खोला जाता है। ये भी बच्चे बहुत कंफ्यूजन होते हैं इस क्वेश्चन में, और पहले भी मैं आपको बता चुका हूँ ये क्वेश्चंस। तो इसका जो आंसर होगा इसमें हमारा होगा एस्टिलीन। एस्टिलीन को पहले छोड़ेंगे, एस्टिलीन को ही पहले बंद करेंगे, ठीक है। किसी भी क्वेश्चन में डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में बिल्कुल कमेंट करके बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लेथ मशीन में प्रयोग गियर सेट को कहा जाता है। तो लेथ मशीन पर प्रयोग जो गियर सेट होते हैं उसको क्या कहते हैं? तो यहाँ पे हमारा जो आंसर होगा वह हमारा होगा गियर ट्रेन। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, गियर ट्रेन हम उसको कहते हैं। ओके गाइस, अगला क्वेश्चन है हमारा कि वेल्डिंग में वेल्डिंग में दुष्प्रभाव जिन्हें देखा जा सकता है वह क्या है? तो यहाँ पे चार ऑप्शंस दिए गए हैं आपको। 50 का जो आंसर होगा उपरोक्त सभी होगा, अंडरकट भी होता है, ठीक है, जो ये हमारे स्ट्रिकनेट्स दिया गया है ये भी होता है, स्पेल्टर्स भी होते हैं। तो इसको आप ध्यान से देखते थे चार तीनों ऑप्शंस। तो अंडरकट भी आ जाता है वेल्डिंग में, ये एक दोष है, ठीक है। और ये क्वेश्चंस काफी बार एग्जाम में आया हुआ है, स्पेल्टर भी होता है, तो ऑल ऑफ दिस यानी कि ये सभी आंसर इसके आप रखेंगे। सो गाइज ये थे हमारे सारे क्वेश्चंस जो कि कई बार एग्जाम में आए हुए हैं। अगर आपने हमारी वेबसाइट को विजिट नहीं किया है तो यहाँ पे आप वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं, W W dot infotrade dot in है। और आपने यदि वीडियो अभी तक लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और चाहे तो आप हमारी टेस्ट सीरीज के साथ ज्वाइन कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और देखिए यहाँ पर हमने काफ़ी सारी वीडियो अभी तक अपलोड की है जो कि एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं क्वेश्चंस, ठीक है। तो अब हम मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ। कोई भी आपका सजेशंस हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, और प्ले स्टोर से हमारी एंड्रॉइड एप्लीकेशन को डाउनलोड करके रेटिंग जरूर दीजिएगा। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप सभी अपना ध्यान रखें और अपनी तैयारी करते रहें।